रावन से युद्ध करने के लिए राम को मदद करने हजारों लाखों की संख्या में वानर इकट्टे हुए इन वानरों का नेता महाबली हनुमान यानि मारूती हनुमान उनकी प्रचंड वानर सेना और राम लक्षमन को अब रावन के राज्य पर हल्ला करना था और रावन की लंका से सिता को मुक्त करवाना था पर रावन की लंका थी समुद्र के उस पार अब यह समुद्र पार करके जाएं तो कैसे बड़ी बड़ी नाव बना कर सैन्य को उस पार ले जाना चाहिए क्या उसके बजा एक बहुत ही बड़ा सेतु ही बनाना चाहिए इस समुद्र पर ऐसा तै किया गया पर इतना विशाल फैला हुआ समुद्र उस पर चोटा सा सेतु काम आएगा क्या सेतु भी वैसा ही प्रचंड होना चाहिए बानकाम शास्त्र का जानकार एक वानर था नल उसे ये कार्य सुपोद किया गया बानकाम का मुहरत किया गया और शीव पुजा से कार्य का आरंब हुआ हजारों वानर काम में जूट गये कोई पत्थर ला रहा है कोई रेत ला रहा है और कोई तो पूरे के पूरे व्रिक्षे ही काट कर ला रहा है सर्वसामगरी का समुदर तट पर डेर खड़ा कर दिया गया पत्थर का सेतू बनाना है पर पत्थर तो पानी में डूब जाता है तो सेतू बनेगा कैसे? जो पत्थर पानी में डूब नहीं लगा अब क्या किया जाए मारुती ने एक मार्ग सोचा राम के वे परम भक्त थी उन्होंने एक पत्थर पर राम ऐसे अक्षर लेखी और डाल दिया वो पत्थर पानी में ये कैसा चमतकार पत्थर पानी पर तैरने लगा ये पत्थर डूब नहीं गया ऐसा हुआ मारुती की भक्ती के कारण बस हर पत्थर पर राम नाम लेकर पानी में डाला गया हजारों हाथ की मदद से राम नाम की घोशना के साथ सेतु बनाने का कार्यारंप हुआ तभी अंगद नामक वानर की नजर में एक बात आई उसने मारुती को बुलाया और दिखाया अरे हम इतने बड़े बड़े पत्थर, शीला, व्रिक्ष वगरे लाकर समुद्र में डाल रहे हैं पर यहाँ पर ये गिलहरी क्या कर रही है वो देखा क्या मारुती ने देखा तो सचमुच एक गिलहरी व्याकुल होकर यहाँ से वहाँ वहाँ से यहाँ भाग रही थी वो चक्कर लगाती ही रहती थी अरे इतनी सी गिलहरी मिट्टी में रहेंगती है फिर भागती हुई पानी की ओर जाती है वहाँ जाकर अपना अंग जीन जोडती है फिर वापस आकर गिल्ले अंग के साथ मिट्टी में रहेंगती है फिर चली वो पानी में ये क्या बात है? मारुती ने जरा ध्यान से देगा सारी बात उनकी समझ में आ गई उन्होंने कहा अंगद वो तो हमारी तरह ही सेतु बानने में मदद कर रही है अर्थाज कुछ समझ में ना आते अंगद ने पूछा मारुती ने हस्ते हुए जवाब दिया प्रभु राम के सेतु निर्मान के इस कार्य में उसे भी हाथ मटाने की इच्छा हुई है पर हमारी तरह बड़े बड़े पत्थर लाने का काम वो कैसे कर पाएगी इसलिए वो अपने अंग पर रेट लगा लेती है फिर पाने में जाकर वो रेट जटक देती है ये भी तो एक ट्रका से मदद ही है ना ये सुनकर अंगद को आश्यर्य हुआ और बोला ये छोटा सा जीव पर कार्य में मदद करने का कितना बड़ा उत्सा कैसी निष्टा सचमुष यदि इतने छोटे जीव का ऐसा उत्सा हो तो कार्य पोड़न करने में विलंब कैसा तब ही श्री राम उनके पास आकर उनकी बातें सुन रहे थे उन्होंने भी गिलारी की भगदर देखी उन्हें अत्यंत आश्यर्य हुआ उन्होंने उस गिलारी को अपने पास बुलाया उसे हाथ में लिया बड़े प्यार से हलके हलके उसकी पीच पर हाथ खुमाया राम की इस शाबाशी के कारण गिलारे भी आनंदित हो उठी उसने राम को प्रणाम किया और तुरंथ ही नीचे खूद पड़ी सहर सहर करती हुई देखते ही देखते वो चली गए उसकी पीच पर राम के हाथ लगाने के कारण उंगलियों की रेखाएं बन गई थी इस गिलारी के वाँशजों की पीच पर आज भी हमें ये तीन रेखाएं नजर आती है मानों ये निष्ठा से कार्य करने का गिलारी को इनाम मिला हो इस तरह छोटे बड़े सब की मदद के कारण सेतू बनकर तयार हो गया और इसी सेतू को पार करके वानर सेना लंका जा पहुँची और रावन के साथ कैसे युद्ध किया जाए इसके योजना बनाने में सब्यस्त हो गए